हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों 30 अगस्त को RAILWAY GROUP D का तीनों ही शिफ्टों का पेपर खत्म हो गया है। इस वीडियो में ऑल शिफ्ट में जो आपके तीनों शिफ्टों के अंदर जो 100% रियल और ऑथेंटिक क्वेश्चन पूछे गए थे आपसे, सभी क्वेश्चन करने वाले हैं। तो वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगा है, इसलिए वीडियो को लाइक के साथ कंटिन्यू कीजिएगा। इस वीडियो का जो लाइक का हमारा गोल है वो है 2000 लाइक्स का, तो आप कंप्लीट ज़रूर कीजिएगा इस गोल को। अपने क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे सीधा। सबसे पहले आज के तीसरे शिफ्ट के क्वेश्चन करने जा रहे हैं। तीसरे शिफ्ट में आपसे एक आसान सा क्वेश्चन पूछा गया था कि दक्षिण गंगा के नाम से किसे जाना जाता है। पहले भी बहुत बार ये क्वेश्चन आपके सामने आया होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा यानी दक्षिण भारत की गंगा नदी के नाम से भी जाना जाता है। गोदावरी नदी दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है। गोदावरी नदी ये, अ, पश्चिमोत्तर महाराष्ट्र राज्य में बहती है, जो दक्कन यानी कि प्रायद्वीपीय भारत के विस्तृत पठार के पार पूर्व की ओर बहती है। देखिए, नदियों से हर शिफ्ट में रोजाना एक या दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एक क्वेश्चन आया था हिस्ट्री का, सत्रह, जो सत्रह सौ सत्तावन में रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच में लड़े गए युद्ध का नाम आपको बताना था। ये वाला क्वेश्चन हमने 28 अगस्त को रात को ही किया था, जिस दिन एग्जाम नहीं था, और आज ये पूछा भी गया है। तो इसका नाम है पलासी का युद्ध। ऑप्शन में पलासी दिया था, बक्सर दिया था, तो यहाँ पे पलासी का युद्ध करेक्ट होगा। 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को उत्तर पूर्वी भारत में लड़ा गया था। रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के सैनिकों ने बंगाल के अंतिम नवाब सिराजुद्दौला और उनके फ्रांसीसी सहयोगियों की सेना के खिलाफ मोर्चा संभाला था। क्लाइव की जीत हुई थी। अंततः अंग्रेजों को भारत में सबसे बड़ी आर्थिक और सैन्य शक्ति बना दिया था इस युद्ध ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, साइंस का क्वेश्चन था कि जो आपका थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक होता है। जो आपका थायरोक्सिन होता है उसके संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक होता है। ऑप्शन में स्टूडेंट बोल रहा था आयोडीन दिया था और वही आपको करेक्ट करना था। आयोडीन और सेलेनियम सबसे महत्वपूर्ण सूक्ष्म पोषक तत्व हैं जो आपका थायराइड हार्मोन के उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था करंट अफेयर से कि आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2021 किसे दिया गया है। इसमें आपको मिताली राज नहीं करना है, क्योंकि भारतीय स्टार बैटर स्मृति, अ, मंधाना को सभी प्रारूपों में शानदार प्रदर्शन के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल आईसीसी ने साल 2021 का सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर चुना है। दूसरी बार इन्हें चुना गया है सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कौन सा ब्लड ग्रुप सर्वदाता है। तो पहले भी क्वेश्चन हमने किया था ये, जिस दिन एग्जाम नहीं था। तो आपका जो ओ ब्लड ग्रुप होता है ना, इसे दोस्तों बोला जाता है सर्वदाता। आपको कमेंट में बताना है सर्वग्राही कौन सा होता है।
एक क्वेश्चन आया था, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, सेकंड टाइम ये रिपीट हुआ है इस एग्जाम में। पराबैंगनी किरणों से कौन सा प्रकार का कैंसर होता है? कैंसर के टाइप दिए थे जिसमें त्वचा कैंसर दिया था ऑप्शन में, आपको पता होगा पराबैंगनी विकिरणों से त्वचा का कैंसर हो जाता है, तो ये करेक्ट हो जाएगा। एक आया था सूरजकुंड मेला से, कल भी सूरजकुंड मेला से क्वेश्चन आया था और आज भी पूछा है। कल आपसे पूछा था कहाँ पे होता है, तो फरीदाबाद हरियाणा में होता है। आज आपसे पूछा था 2022 में जो हुआ था उसमें थीम जो स्टेट था ना वो उसका नाम पूछा था, तो 35वां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय जो शिल्प मेला है 2022 की जो थीम राज्य था वो जम्मू कश्मीर था, तो यहाँ पे जम्मू कश्मीर आपका करेक्ट हो जाएगा। जो आपका हस्तशिल्प और कला रूपों के माध्यम से अपनी विशिष्ट संस्कृति और समृद्ध विरासत को प्रस्तुत करेगा, तो थीम स्टेट हो जाएगा यहाँ पे जम्मू और कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था एग्जाम में, खेतड़ी खान से पूछा था कि खेतड़ी खान कहाँ पे है, तो राजस्थान राज्य ऑप्शन में दिया होगा, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। राजपूत में खेतड़ी की खदानें तांबे की खानों के लिए प्रसिद्ध हैं, तो यहाँ पे राजस्थान स्टेट इसका करेक्ट आंसर होगा। एक क्वेश्चन आया था संविधान के भाग चार में मौलिक कर्तव्यों की संख्या आपसे पूछी गई थी। देखिए ये वाले क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो रहे हैं, मौलिक कर्तव्य, अनुसूचियां। देखिए इसका आंसर बता देता हूं पहले तो इसका आंसर होगा वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं और भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य को अनुच्छेद इक्यावन के के तहत जो है भाग चार में जोड़ा गया था। जब मूल संविधान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या उस समय कितनी थी, दस थी, परंतु जो छियासीवां आपका संविधान संशोधन हुआ था अधिनियम 2002 में, उसमें क्या किया गया, ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य भी जोड़ा गया। इसलिए वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है और इस क्वेश्चन का आंसर भी होगा ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ऑक्सीजन की बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या पूछी थी, तो बाहतम जो कक्षा होती है उसमें छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो छः आपका राइट आंसर होगा। वीडियो का जो लाइक गोल है वो दो हज़ार है, बहुत मेहनत लगा इस वीडियो को बनाने में, तो कंप्लीट करना सभी एक साथ वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ में ग्रुप डी की एनालिसिस रोजाना सटीक विश्लेषण देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ग्रुप डी की एनालिसिस रोजाना देखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची निम्नलिखित में से किस विकल्प के बारे में हमें बताती है, तो चौथी अनुसूची हमें राज्यसभा में सीटों के आवंटन के बारे में बताती है। भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची हमें राज्य सीटों के आवंटन के बारे में बताती है। प्रत्येक राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश से चुने जाने वाले राज्यसभा के सदस्यों की संख्या संविधान की चौथी अनुसूची के द्वारा तय की गई है। ठीक है, इससे संबंधित एक आर्टिकल भी पहले पूछा जा चुका है इस एग्जाम में। और ये वाला क्वेश्चन सेकंड टाइम रिपीट हुआ है, पंकज आडवाणी से पूछा है कि 19वीं एशियाई 100 यूपी बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2020 में किसको हराकर इन्होंने खिताब जीता है अपना आठवां, तो ध्रुव सीता वाला सीतावाला को हराकर इन्होंने पंकज आडवाणी ने अपना आठवां एशियाई खिताब जीता है। ठीक है, तो यहाँ पे पंकज आडवाणी आपका करेक्ट हो जाएगा। एक पूछा था बजट 2022-23 में घोषित पीएम डिवाइन योजना का संबंध किससे है? तो ये उत्तर पूर्वी भारतीय राज्यों के विकास के लिए जो ये योजना चलाई गई है, इसमें बजट में जो है ना 1500 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। ठीक है, मिजोरम आर्टिकल, मिजोरम राज्य आपको ऑप्शन में दिया था या फिर नहीं बताइएगा, या फिर ऑप्शन में यही था। अगर यही था तो आपको ये करेक्ट कर लेना था, या फिर स्टेट पूछा होगा तो मिजोरम जरूर दिया होगा। एक आया था क्वेश्चन पीएच जो है ना, पीएच मान से संबंधित कथन दिया था दो। पहला कथन था जर्मन भाषा में पीएच का मतलब होता है potence of H, potence of H होता है, जो कि सही है। पीएच का मान जीरो से सोलह के बीच होता है, जो कि गलत है, क्योंकि पीएच सारिणी में पीएच वैल्यू जीरो से चौदह के बीच में होता है। तो यहाँ पे हमारा पहला कथन सही होगा, दूसरा गलत हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था चूना पत्थर के वियोजन से क्या बनता है, तो इससे कैल्शियम ऑक्साइड और आपका CO2 बन जाएगा। CaCO3 से आपका क्या होगा, CaO और प्लस CO2 बनेगा। एक क्वेश्चन आया था कम कीमत वाले उत्पाद जिनकी मांग कीमत के साथ बढ़ती है क्या कहलाती है, इन्हें हम जीफेन वस्तुएं बोलते हैं। देखिए ये उत्पाद की, ये उत्पाद भोजन की आवश्यकता को पूरा करने के लिए आवश्यक है और उनके पास कुछ ही विकल्प हैं। रोटी, गेहूं, चावल गीफन वस्तुओं के उदाहरण हैं। ये तीन गीफेन वस्तुओं का विचार मांग के मौलिक नियम को कमजोर करता है। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन आया था हिंदू धर्म में कितने चरण होते हैं। अगर आपसे चरण पूछा है तो चार चरण हैं हिंदू धर्म में। कौन कौन से हैं? सत्य, तप, दया, पवित्रता। ठीक है, और एक स्टूडेंट बोल रहा था कि क्वेश्चन आया था कि प्राचीन भारतीय शास्त्रों में जीवन की कितनी अवस्थाएं बताई गई हैं। अगर अवस्था वाला पूछा था तो इसका भी आंसर चार ही होगा। कौन कौन सी है? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ व संन्यास। आप दोस्तों बताइए ये वाला पूछा था या फिर ये जो मैंने आपको करवाया है हिंदू धर्म वाला, दोनों में से कौन सा आया था? जिनका भी एग्जाम थर्ड शिफ्ट में हुआ है बताइएगा कौन सा पूछा था। एक रिपीटेड क्वेश्चन फिर से सेकंड टाइम रिपीट हुआ है पंचायती राज से। पंचायती राज में कितने विषय शामिल हैं? उनतीस इसका राइट आंसर होगा। पंचायती राज से हर शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहा है। सेपरेट वीडियो पंचायती राज का सेकंड चैनल पे अपलोड है, चेकआउट जरूर कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नवंबर 2021 में भारत सरकार द्वारा जो आपकी आठवीं अनुसूची की 22 भाषाओं को सीखने के लिए जो ऐप लॉन्च किया गया है उसका नाम पूछा है। करंट अफेयर का क्वेश्चन था, तो इस ऐप का नाम है भाषा संगम। इस ऐप की मदद से भारत सरकार द्वारा जो आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं हैं इनको सिखाने का प्रयास किया जा रहा है। एक क्वेश्चन आया था करंट अफेयर का, विंबलडन चैंपियनशिप 2022।
किसने जीता? तो ये नोवाक जोकोविच ने जीता है। एक पूछा था दमन और दीव की आधिकारिक भाषा क्या है? तो देखिए दमन दीव का अगर पूछा है तो इसका आधिकारिक भाषा गुजराती होगा, ठीक है। और एक स्टूडेंट बोल रहा था कि अंडमान व निकोबार का पूछा है, अगर अंडमान निकोबार का आया है तो इसकी आधिकारिक भाषा हिंदी व अंग्रेजी दोनों ही है। आप बताइए जिनका भी तीसरे शिफ्ट में पेपर हुआ था कि अंडमान निकोबार का पूछा था या फिर दमन और दीव का पूछा था। एक क्वेश्चन उससे पहले आपको बता दूं, सेकंड चैनल पे हर शिफ्ट में जो दो प्रश्न पूछे आ रहे हैं उस टॉपिक से एक और नया सेपरेट वीडियो अपलोड कर दिया गया है। इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, एग्जाम देने से पहले इस वीडियो को देख लीजिए। यहाँ से दो क्वेश्चन हर शिफ्ट में आ रहे हैं। एक क्वेश्चन आया था खाड़ीन ये किस राज्य की जल संरक्षण व्यवस्था है? तो जल संरक्षण व्यवस्था से कल भी क्वेश्चन आया था, आज भी आया है। तो खाड़ीन ये राजस्थान राज्य की जल संरक्षण व्यवस्था है। एक पूछा था प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या उपयोग नहीं होता। प्लास्टर ऑफ पेरिस का पहले भी उपयोग से क्वेश्चन पूछा था, आज भी पूछा है। हड्डी को जोड़ने में, दीवार व छत की कोटिंग में, खिलौने के निर्माण में, फायर सुरक्षा सिस्टम में, इन सभी में प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ करते हैं। तो इनमें से ही कोई आपको ऑप्शन दिया होगा, इसकी रिएक्शन भी आपको पता होनी चाहिए। एक क्वेश्चन था निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है? तो आप देख सकते हैं F E plus C U S O four, F E S O four plus C U, और उसी प्रकार से ये भी एक विस्थापन अभिक्रिया का ही उदाहरण है। तो ये दोनों ही क्या हैं, प्रतिस्थापन अभिक्रिया के उदाहरण हैं। आपको प्रतिस्थापन अभिक्रिया दी होगी चार में से एक, वही आपको छांटना था। एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन था, अवतल लेंस के लिए क्षमता माइनस चालीस डायोप्टर है, तो फोकस दूरी बताइए। तो डी बराबर वन बाय एफ करके आप इसको सोल्व करोगे तो माइनस ढाई मीटर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक आया था, एक तार की लंबाई एल व क्षेत्रफल ए व प्रतिरोध पॉइंट दो ओम है, समान पदार्थ के बने दूसरे तार की लंबाई टू एल व क्षेत्रफल फोर ए है, तो प्रतिरोध क्या होगा? देखिए फर्स्ट वायर के लिए आपको आर बराबर रो एल अपॉन ए वाला सूत्र तो पता ही होगा, उसी प्रकार से सेकंड वायर के लिए भी हम यूज़ करेंगे। और लास्ट में जब हमारा जो प्रतिरोध का मान आएगा वो कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे रो एल बटा टू ए करने पे हमारा जो मान आएगा वो पॉइंट एक ओम आएगा। एक आया था यदि किसी चालक के लिए पावर 20 वाट दिया है, प्रतिरोध 5 ओम है, तो धारा बताइए। P बराबर V इंटू आई होता है इससे, और एक होता है आई स्क्वायर इंटू आर. तो यहाँ पे देखिए P बराबर V और यहाँ पे हमारे पास P का मान है, R का मान है, तो देखिए आई स्क्वायर आर करके अपने क्या करेंगे, यहाँ पे आई का मान निकाल सकते हैं, दो एम्पियर यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। आपको सारे जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो खुद ट्राई करना चाहिए सॉल्व करने के लिए, इनसे आपकी प्रैक्टिस और अच्छी होगी। एक क्वेश्चन था पीएच मान में पी का सूचक क्या होगा, तो पीएच में पी शब्द का पुरुषांश अर्थात शक्ति का सूचक होता है और एच शब्द जो है ये हाइड्रोजन आयनों का सूचक होता है। तो यहाँ पे पी शब्द का सूचक पूछा था तो शक्ति यहाँ पे आपका करेक्ट होगा। एक क्वेश्चन था मोपला विद्रोह कहाँ पे हुआ था, ये केरल में हुआ था 20 अगस्त 1921 में। हिस्ट्री का ये क्वेश्चन पूछा गया था आपसे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रपति का निर्वाचन किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 55 आपका करेक्ट हो जाएगा। एक आया था कार्बन का परमाणु क्रमांक पूछा था, तो कार्बन का जो परमाणु क्रमांक है ये आपका छः होता है। वहीं बाहरी कक्षा में कार्बन में चार इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी होती है। एक आया था मूत्र में जल का प्रतिशत पूछा था, तो इक्यानवे से छियानवे प्रतिशत मूत्र में जल का प्रतिशत होता है। बाकी इसमें क्या होता है, यूरिया, लवण, शर्करा और अन्य अवांछित पदार्थ इसमें शामिल होते हैं चार प्रतिशत में। एक क्वेश्चन अब अपने करने जा रहे हैं आज के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन। थर्ड शिफ्ट के जितने क्वेश्चन हमारे पास आए थे सभी करवा दिए हैं। फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं, इसके बाद करेंगे सेकंड के। फर्स्ट शिफ्ट का फर्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ इक्यावन में पारसी धर्म के लिए कौन सा समाचार पत्र चलाया गया था? तो इसके लिए दोस्तों जो पत्र चलाया गया था वो था रास्त गोफ्तार, जिसे सत्यवादी के नाम से भी जाना जाता है। एक क्वेश्चन था खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 कहाँ पे हुए? तो ये आपके बेंगलुरु कर्नाटक में हुए, तो बेंगलुरु आपका राइट आंसर होगा। School of engineering and technology Jain university में हुए थे ये, और जैन यूनिवर्सिटी ने ही पदक तालिका में बाजी मारी थी। एक क्वेश्चन आया था 12 अगस्त 2022 तक राज्यसभा के सभापति, जो नए सभापति बने हैं चौदहवें, जो कि उपराष्ट्रपति हैं, उपराष्ट्रपति सभापति होता है राज्यसभा का, ये कौन है? जगदीप धनखड़ हैं। इन्होंने किनको रिप्लेस किया है? वेंकैया नायडू जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है आम बजट 2022-23 में गंगा किनारे कितने किलोमीटर के दायरे में प्राकृतिक खेती का कॉरिडोर विकसित करने का निर्णय लिया है? पाँच किलोमीटर का। तो यहाँ पे पाँच किलोमीटर आपका करेक्ट हो जाएगा। एक पूछा था कौन सा पठार लौह अयस्क से समृद्ध है, तो चार ऑप्शन ये दिए गए थे, इनमें आपका करेक्ट हो जाएगा छोटा नागपुर का पठार। ठीक है, हमारा जो लाइक गोल है वीडियो का वो 2000 लाइक्स का है, कंप्लीट जरूर करना है आपको, तो फटाफट से सभी के सभी एक साथ लाइक करें वीडियो को। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओजोन परत को कौन सी गैस नुकसान पहुंचाती है? तो ऑप्शन में सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन दिया था, वही आपका करेक्ट हो जाएगा। एक आया था लौटता हुआ मानसून भारत के किस क्षेत्र में बारिश करता है? लौटता हुआ मानसून भारत के तमिलनाडु और पूर्वी घाट जो क्षेत्र है इसमें जो है ये भारी बारिश करता है। दोनों में से जो ऑप्शन में था वो करेक्ट कर लेना था। एक पूछा था centre for development of advanced computing CDAC ने राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के दूसरे चरण के तहत कौन सा सुपर कंप्यूटर आईआईटी रुड़की में स्थापित किया है? तो ये किया है परम गंगा। मार्च 2022 का करंट अफेयर था ये। एक पूछा था India plastic pact WWF India और किसके बीच एक संयुक्त पहल है? तो ये इंडिया और भारतीय उद्योग परिसंघ के बीच एक संयुक्त पहल है। सितंबर 2021 का करंट अफेयर था ये। एक पूछा था कौन सी आठवीं अनुसूची में शामिल भाषा नहीं है? तो टोटल आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं हैं, जिसमें आज वाले में अरबी ऑप्शन में दिया था जो कि 22 भाषाओं में शामिल नहीं है, तो अरबी आपका करेक्ट हो जाएगा। एक पूछा था बारी दोआब किन दो नदियों के बीच का क्षेत्र है? रावी और ब्यास का जिस दिन एग्जाम नहीं था 27 तारीख को, उस दिन ये क्वेश्चन करवाया था और आज ये पूछा गया है। रावी और ब्यास यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। एक आया था सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था कहाँ से शुरू हुआ, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, इस एग्जाम में दो बार रिपीट हो चुका है, राजस्थान के नागौर जिले से। एक क्वेश्चन आया था प्राथमिक घाटा कब शून्य होता है। देखिए जब प्राथमिक घाटा जो कैसे निकालते हैं, राजकोषीय घाटा को घटा देंगे ब्याज भुगतान से तो हमारा प्राथमिक घाटा आएगा। प्राथमिक घाटा शून्य जब होगा जब राजकोषीय घाटा और ब्याज घाटा जो ब्याज भुगतान है आपस में बराबर हो जाएं तब प्राथमिक घाटा शून्य होगा। एक क्वेश्चन था बर्फ का अपवर्तनांक 1.31 तथा सेंधा नमक का 1.54 है। बर्फ के अपवर्तनांक के सापेक्ष में सेंधा नमक के अपवर्तनांक की गणना करें और प्रकाश किरण कैसे मुड़ेगी। तो यहाँ पे गणना आप कर लीजिएगा। प्रकाश किरण जो है ना ये अभिलंब की ओर झुकेगी यदि बर्फ से सेंधा नमक बर्फ से सेंधा नमक में आ रही है तो, तो यहाँ पे अभिलंब की ओर यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। एक पूछा था महिला प्रजनन तंत्र का हिस्सा कौन नहीं है, ऑप्शन थे डिंब बहिनी, मूत्र मार्ग, अंडाशय या गर्भाशय। तो करेक्ट हो जाएगा मूत्र मार्ग। ये तीनों क्या है, गर्भाशय जो महिला प्रजनन तंत्र के हिस्सा हैं। मूत्र मार्ग नहीं होता तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। एक पूछा था आवर्त सारणी में समूह सत्रह वाले तत्व के परमाणु के परमाणु की संयोजकता कितनी होगी, तो ये माइनस वन होगी, प्लस वन नहीं होगी, माइनस वन होगी। ठीक है, इसको सही कर लीजिए, प्लस वन नहीं है, माइनस वन होगी। एक आया था अवतल दर्पण के वक्रता वक्रता त्रिज्या बारह है तो फोकस दूरी क्या होगा। अवतल दर्पण का वक्रता त्रिज्या बारह है तो इसका आपका फोकस दूरी आधा हो जाएगा और नेगेटिव में होगा माइनस छः। एक पूछा था निम्न तत्वों में से किसका परमाणु संयोजकता प्लस तीन होगा, तो ये एल्यूमिनियम का हो जाएगा। एक पूछा था यदि दर्पण के ध्रुव से फोकस की दूरी 16 सेंटीमीटर तो पोल से वक्रता केंद्र की दूरी क्या होगी, 32 सेंटीमीटर दुगनी हो जाएगी। नेक्स्ट पूछा था आपसे यदि we one अनुपात we to अनुपात वी थ्री है बराबर कितना है, एक अनुपात दो अनुपात तीन है, तो यहाँ पे R one R two R three का पूछा था तो इसका भी एक अनुपात दो अनुपात तीन ही होगा। बताइएगा आपने क्या क्या इसमें विकल्प थे और क्या करेक्ट आंसर आपने किया था। एक पूछा था भारत की मानक समय रेखा कहाँ से गुजरती है, तो ये उत्तर उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर के निकट से गुजरती है। मिर्जापुर के निकट से जाने वाली पिचासी पॉइंट पाँच डिग्री याम्योत्तर रेखा के समय को भारतीय मानक समय माना गया है। एक पूछा था वाष्पोत्सर्जन से क्या नुकसान होता है, तो इससे क्या होता है, पत्तियों और तनों में निर्जलित ढहने वाली कोशिकाएं अब खड़ी नहीं रह सकती हैं और पौधा मुरझाने लगता है। एक पूछा था कि राष्ट्र की आय को आकार के अनुसार किस पर मापा गया है, तो यहाँ पे ऑप्शन में जीडीपी दिया था और जीडीपी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक पूछा था अपवर्तनांक एन वन कितना है, एन टू इतना है, एन थ्री इतना दिया है, तो प्रकाश की चाल क्रमशः क्या होगी? तो देखिए अपवर्तनांक जितना ज़्यादा होगा चाल उतनी ही कम होगी। तो यहाँ पे अपवर्तनांक सबसे कम किसका है? एन वन का है, तो यहाँ पे चाल भी सबसे ज़्यादा इसी की होगी। उसके बाद है एन थ्री का कम, तो वी थ्री हो जाएगा। उसके बाद सबसे ज़्यादा एन टू का है तो उसका सबसे कम होगा चाल, तो यहाँ पे हमारा ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक पूछा था फरवरी 2022 में भारतीय वैज्ञानिकों की एक टीम ने कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए एक सब कीटाणुनाशक कॉपर धातु आधारित nanoparticle coated antiviral face mask विकसित किया है। इसकी क्या विशेषता है? यह जैव निम्नीकरणीय यानी कि जैविक रूप से नष्ट होने वाला, सांस लेने में सुविधाजनक और धोने योग्य है। ठीक है, एक क्वेश्चन था मधुमक्खी के काटने पर राहत के लिए क्या लगाया जाता है? बेकिंग सोडा विकल्प में दिया था और वही करेक्ट होगा। एक पूछा था जुम्मे की नमाज किस दिन पढ़ते हैं? शुक्रवार, यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। एक आया था how many protons and electrons are in C four minus, तो यहाँ पे कार्बन जो है ना, कार्बन में यहाँ पे कितना हो जाएगा? प्रोटॉन छः होगा और इलेक्ट्रॉन हो जाएगा दस। नेक्स्ट आया था कि इनमें से कौन सा डाइजेस्टिव सिस्टम पाचन तंत्र का जो है वो हिस्सा नहीं है, तो विकल्प जो बी है ना, ग्रास नली या ग्रास ग्रसिका, ये पाचन तंत्र का हिस्सा नहीं होता है, बाकी तीनों ही होते हैं, तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। एक आया था पौधों में आयन और जल का अवशोषण किस प्रकार होता है, तो जड़ के बाल जल और अकार्बनिक लवण के साथ ग्रहण करते हैं। बाकी विकल्प क्या-क्या दिए गए थे जरूर कमेंट कीजिए। एक पूछा था बड़े बांध निर्माण के क्या लाभ हैं, काफ़ी लाभ होते हैं, जैसे कि बड़े बांध में जल संग्रहण पर्याप्त मात्रा में किया जा सकता है, जिसका उपयोग केवल सिंचाई के लिए ही नहीं वरन बल्कि विद्युत उत्पादन के लिए भी कर सकते हैं। इससे निकलने वाली नहरें जल की बड़ी मात्रा को दूरस्थ स्थानों तक ले जाती हैं। और क्या-क्या विकल्प दिए गए थे बताइएगा कमेंट करके। एक पूछा था P बराबर 1100 है, V बराबर 220 वोल्ट है, तो R बताइए। तो P बराबर V इंटू आई होता है, पहले I का मान निकाल लेंगे, उसके बाद I स्क्वायर इंटू R से जो है ना अपने R का मान निकाल लेंगे, क्योंकि P का मान होगा I का मान होगा तो R का मान निकाल सकते हैं। एक आया था 2017 किस अधिकार को मौलिक अधिकार में जोड़ा गया, तो निजता का अधिकार यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इस न्यूमेरिकल का आंसर आप सभी को कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर क्या आएगा। एक पूछा था भारतीय महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के कोच, तो रमेश पोवार को दूसरी बार कोच बनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट महिला टीम का। एक आया था इलेक्ट्रिक मोटर से संबंधित कथन दिया गया था, तो मोटर के भाग कौन-कौन से होते हैं, कम्यूटेटर होता है, field magnet, armature, armature coil, brush, ये सभी हैं। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम का उपयोग इलेक्ट्रिक मोटर्स में चुंबकीय बल की दिशा को ज्ञात करने के लिए किया जाता है, जबकि फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम का उपयोग विद्युत जनरेटर में प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात करने के लिए किया जाता है। आप बताइएगा इनमें कौन-कौन से कथन दिए गए थे।
एक पूछा था कौन सा असम राज्य का त्यौहार है, तो बिहू हो जाएगा, सबसे आसान क्वेश्चन आज का। एक पूछा था लिटमस अम्ल व क्षार परीक्षण का प्राकृतिक सूचक है, यदि एक लिटमस को किसी विलयन में डालने पर विलयन नीले से लाल हो जाता है तो विलयन की पीएच क्या होगी, नीले से लाल हो रहा है यानी कि अम्लीय हो रहा है, तो ऑप्शन के अंदर अम्ल कौन सा है, पाँच हो जाएगा, तो पाँच आपका राइट आंसर होगा। क्लोर क्षार प्रक्रिया आपसे पूछी थी, तो ये आप आप देख सकते हो N A O H sodium hydroxide साथ में क्लोरीन और आपका क्या हो रहा है एच टू मुक्त हो रही है, तो ये एक क्लोर क्षार प्रक्रिया है। एक आया था प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, आयु सीमा पूछी थी, तो मिनिमम 18 है, मैक्सिमम 50 है। पॉलिसी की मैच्योरिटी की उम्र 55 साल है, शुरुआत 9 मई 2015 कोलकाता से की गई थी। एक आया था मानव शरीर में लसिका का कार्य, तो यहाँ पे लसिका पाचित तथा अवशोषित वसा को क्षुद्रांत्र से रक्त में ले जाता है। इसके अलावा ये सभी क्या है, लसिका के कार्य हैं। ऑप्शन क्या क्या दिए गए थे कमेंट जरूर कीजिए। एक आया था महिलाओं के मासिक धर्म से संबंधित कौन सा मिथ धारणा नहीं है, तो इसके भी विकल्प पूरे अगर आपको याद है तो कमेंट करके जरूर बताना मेरे को। एक आया था अवक्षेपण अभिक्रिया कौन सी होगी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो एल्यूमिनियम सल्फेट के साथ अभिक्रिया कर बेरियम क्लोराइड, एल्यूमिनियम क्लोराइड एवं बेरियम सल्फेट का अवक्षेप देता है। ये क्या है, एक अवक्षेप अवक्षेपण अभिक्रिया है, ठीक है। एक आया था विद्युत जनित्र डी रेखा की है कि तो घूमने के लिए ऊर्जा मिलती है। देखिए विद्युत जनित्र डी रेखा कहा है कि चुंबकत्व जो है को घुमाने के लिए विद्युत की ऊर्जा मिलती है। एक Fleming right hand thumb rule से क्वेश्चन था, क्या था एग्जैक्ट कमेंट करके बताइएगा। अब अपने सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन स्क्रीन पे आ गए हैं। सेकंड शिफ्ट में एक क्वेश्चन आया था धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है, तो इसका करेक्ट हो जाएगा आंसर ये आपका जो धुआंधार जलप्रपात है नर्मदा नदी पे बना हुआ है, तो नर्मदा आपका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश जबलपुर जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन था निम्नलिखित में से कौन सी नदी महाबलेश्वरम से निकलती है, तो इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, कृष्णा नदी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। इसकी जो अन्य सहायक नदियां हैं तुंगभद्रा, कोयना, घाटप्रभा, मूसी और भीम इसकी सहायक नदियों के नाम हैं। एक क्वेश्चन था पंचायती राज से संबंधित कौन सा जो संविधान संशोधन है वो किया गया, तो ये तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम किया गया 1992 में। एक आया था सुमित जो अंतिल है, इनको पद्मश्री किस क्षेत्र में दिया गया, खेल के क्षेत्र में, इनका संबंध भाला फेंक खेल से है। 2022 का ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। एक पूछा था ओलंपिक 2020 में भारत ने कितने रजत पदक जीते, दो रजत पदक एक स्वर्ण, टोटल सात पदक जीते थे, जिसमें चार कांस्य भी शामिल हैं। भारत का रैंक था अड़तालीसवां। ये सभी जो पदक विजेताओं सात सातों के नाम है, याद कर लीजिए किसने किसमें पदक जीता है। एक क्वेश्चन आने वाले शिफ्टों में पक्का आएगा। एक क्वेश्चन था 2004 में किस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया, तमिल को दिया गया। टोटल छः शास्त्रीय भाषाएं हैं। सबसे पहले 2004 में तमिल, लास्ट में हो जाएगा ओडिया 2014 में। लगातार क्वेश्चन आ रहे हैं इस टॉपिक से। एक क्वेश्चन आया था फरवरी 2022 में ट्रांसजेंडर व भिक्षुओं के लिए केंद्र सरकार ने कौन सी योजना लॉन्च की है, स्माइल योजना। एक क्वेश्चन था 2020 गणतंत्र दिवस की परेड में भारत के मुख्य अतिथि कौन थे, तो ये थे जेयर बोलन बोलसोनारो जो कि ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं। 2021-22 में कोई मुख्य अतिथि नहीं था कोविड नाइन्टीन की वजह से। एक आया था भारतीय संविधान के किस आर्टिकल के तहत निरोध व गिरफ्तारी से संरक्षण प्राप्त है, तो यह आर्टिकल 22 आपका करेक्ट हो जाएगा। एक आया था भारत में जो है ना तीसरी पंचवर्षीय योजना का समय क्या था, एक अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ से इकतीस मार्च उन्नीस सौ छियासठ तक। एक पूछा था युविका प्रोग्राम किसके द्वारा शुरू किया गया, इसरो के द्वारा 13 मई 2019 को इसे शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन था भारत में प्रथम मेडिकल कॉलेज की स्थापना किसने की थी, कोलकाता में की गई थी। कोलकाता पश्चिम बंगाल में 28 जनवरी 1835 को लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने इसकी स्थापना की थी। एक पूछा था किस अम्ल को म्यूरेटिक अम्ल के रूप में भी जाना जाता है, म्यूरेटिक अम्ल के रूप में एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को जाना जाता है, जो कि एक प्रबल अम्ल भी है। एक आया था सोडियम कार्बोनेट जल के साथ अभिक्रिया करके क्या उत्पाद बनाएगा, सोडियम कार्बोनेट जल के साथ अभिक्रिया करके बेकिंग सोडा व कास्टिक सोडा उत्पाद बनाएगा। यहाँ पे आप इसकी रिएक्शन भी एक बार देख लीजिए। एक क्वेश्चन आया था, देखिए दोस्तों क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया था कि ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग क्या-क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं पानी का शुद्धिकरण, क्लोरीन का उत्पादन, ऑक्सीकारक एजेंट, कपड़ों विरंजन में आदि, इनमें से विकल्प था या फिर इनके अलावा कोई था, बताइएगा। एक क्वेश्चन था अम्ल व क्षार की अभिक्रिया से क्या बनेगा, लवण व जल बनता है, इसे उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहते हैं। एक पूछा था 10 ओम के प्रतिरोध 0.6 एम्पियर की धारा बह रही है इसमें, तो एक सेकंड में उत्पन्न ऊर्जा क्या होगी, H बराबर आई स्क्वायर आर टी होता है और एक V square T upon R होता है। तो यहाँ पे अपने V square V square T upon R से करेंगे, इसका आंसर आ जाएगा 3.6 जूल। एक क्वेश्चन है समुद्र के किनारे कौन से वन पाए जाते हैं, मैंग्रोव वन। मैंग्रोव वन से तीन क्वेश्चन आ चुके हैं इस बार एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आवर्त सारणी में, आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया है, बढ़ते परमाणु क्रमांक के क्रम में आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया है। एक पूछा है अवतल दर्पण की फोकस दूरी 15 सेमी, प्रतिबिंब की दूरी 45 सेमी, तो वस्तु की दूरी बताओ। तो यहाँ पे अपने वन बाय एफ वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो हमारा आंसर आएगा माइनस बाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, ये है वस्तु की दूरी। एक पूछा था तीन व तीन ओम व छः ओम प्रतिरोध समांतर में छः वोल्ट की बैटरी से जुड़े हैं, दोनों के लिए विद्युत धारा बताइए। पहले इसका समतुल्य प्रतिरोध निकालो, उसके बाद आई बराबर वी अपॉन आर करके अपने इसको सोल्व करेंगे तो एक एम्पियर आपका करेक्ट हो जाएगा आंसर। एक आया था डोबेराइनर का त्रिक नियम की सीमाएं क्या थी, सिर्फ तीन थी, कुछ कुछ जगह आपको पांच ट्रायड भी यहाँ पे लागू होते दिखाई देते हैं, तो बताइएगा विकल्प में तीन दिया था या फिर पाँच दिया था। एक क्वेश्चन था आवर्त सारणी में एक समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु की संयोजकता में क्या प्रभाव होगा, तो यहाँ पे आवर्त सारणी में एक समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणुओं की संयोजकता समान ही बनी रहती है, तो समान रहती है, यही आपका विकल्प दिया था और ये करेक्ट हो जाएगा। एक आया था वॉशिंग सोडा का प्रकृति क्षारीय होता है। एक पूछा था एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेमी, वस्तु की दूरी 15 सेमी, तो प्रतिबिंब की स्थिति बताइए। वन बाई एफ बराबर वन बाई वी माइनस वन बाई यू होता है। इससे अपने क्या कर लेंगे, जो वस्तु की हम प्रतिबिंब की स्थिति है जो आप निकाल सकते हैं, वी बराबर तीन सेंटीमीटर हो जाएगा और आभासी सीधा व वस्तु से छोटा प्रतिबिंब आपका बनेगा। एक आया था इनमें से कौन किसमें कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, ऑप्शन में चावल दिया था, चावल आपका राइट आंसर होगा। इसके अलावा इन सभी में जो है ना कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 12 मई 2012 का कौन सा दिन था? ये सेकंड शिफ्ट में एक रीजनिंग का क्वेश्चन था, तो शनिवार था इस दिन। एक आया था जीविका योजना से, बिहार सरकार से संबंधित कोई योजना थी। पश्चिम बंगाल राज्य में छोटे छोटे उद्योगों को बढ़ाने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई? इसका आपको सटीक क्वेश्चन पता है तो कमेंट करिएगा। आज के लगभग सभी क्वेश्चन कर लिए हमने। वीडियो को लाइक जरूर करें, 2000 लाइक का गोल है, कंप्लीट कर देना। और कल मैं आपसे एनालिसिस के साथ मिलूंगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रोजाना एनालिसिस देखना चाहते हैं तो, और telegram पे इसका पीडीएफ मिलेगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जय हिंद, जय भारत।